नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे फंगल इन्फेक्शन के बारे में, जिसको हम दांत, खाज और खुजली के नाम से भी जानते हैं। अभी मौसम गर्म है और उसके साथ-साथ बरसात भी शुरू हो हो गई है। ऐसे मौसम में अक्सर लोगों को फंगल इन्फेक्शन हो जाया करता है, जो सिर से लेकर पैर तक कहीं पे भी हो सकता है। आज हम बात करेंगे हमारे शरीर पे होने वाले फंगल इन्फेक्शन के बारे में और हमारी जांघों के बीच में जो फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। हमारे शरीर पे जो फंगल इन्फेक्शन होता है उसका नाम है Tinea Corporis और जो जांघों के बीच में फंगल इन्फेक्शन होता है उसका नाम है Tinea Cruris. हम सब जानते हैं कि फंगस एक दूसरे से लगने वाली बीमारी है, इसीलिए ये अक्सर या तो घर में एक दूसरे से हमें लग जाती है या बच्चों को स्कूल में एक दूसरे के साथ खेलने से, साथ में बैठने से, हाथ पकड़ के एक दूसरे के साथ चलने से हो जाती है। घर के अंदर ये बीमारी कैसे लग सकती है? यदि एक जन को फंगल इन्फेक्शन हो गया तो उसका तौलिया, कंघे, ब्रश, तकिया, बिस्तरे की चादरें वगैरह इस्तेमाल करने से घर में दूसरे लोगों को भी ये इन्फेक्शन लग सकता है। उसी तरह यदि आपके घर में कुत्ते बिल्ली हैं, उनको अक्सर बारिश के दिनों में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है और जब हम उन्हें हाथ लगाते हैं तो हमें भी ये इन्फेक्शन अपने कुत्ते बिल्ली से लग सकता है। इसके अलावा यदि आप स्विमिंग पूल वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पे मैट्स या तौलिए जो कि किसी ऐसे इंसान ने इस्तेमाल किए हैं जिसको इन्फेक्शन है, तो उसका भी आपको इन्फेक्शन लग सकता है। एक और जगह है जहाँ से फंगल इन्फेक्शन अक्सर लोगों को लग जाता है, वो है आपके नाई की दुकान या आपका ब्यूटी पार्लर। वहाँ पे यदि उनके औजार अच्छी तरह से साफ़ नहीं किए होते हैं या जो बिस्तरे पे वो लोग चादरें बिछाते हैं या आपके ऊपर जो तौलिए या चादरें इस्तेमाल करते हैं उसमें इन्फेक्शन है तो वो भी आपको लग सकता है। सबसे ज़्यादा जो फंगल इन्फेक्शन लोगों के शरीर पे होता है उसका नाम है टीनिया वर्सिकोलर। इसमें क्या होता है कि हल्के रंग के गोल गोल धब्बे जो कि थोड़े सूखे सूखे होते हैं, वो चेहरे पे, गले पे, छाती पे, पीठ पे, हमारे कंधों के ऊपर हो जाते हैं। उसमें थोड़ी थोड़ी खुजली भी चलती है। जिन लोगों का सांवला रंग होता है उन पे ये हल्के रंग के दाग दिखाई देते हैं। जिन लोगों का गोरा रंग होता है उन पे ये गहरे रंग के दाग के समान दिखाई देते हैं। जो दूसरी तरह का फंगल इन्फेक्शन हमारे शरीर पे होता है उसको हम रिंग वर्म भी कहते हैं। रिंग वर्म इसके लिए कहते हैं क्योंकि किनारे पे वो लाल रंग का होता है और उठा हुआ होता है और उसके बीच में जो त्वचा होती है वो बिल्कुल साधारणतः दिखाई देती है। तो ये जो दाद होते हैं ये एक अंगूठी के जैसे दिखाई देते हैं, इसलिए हम इन्हें रिंगवर्म कहते हैं। ये दाद या तो आपके शरीर में एक या दो कहीं पे हो जाते हैं या कई दाद इस तरह के पूरे शरीर पे हो जाते हैं और उसमें काफ़ी खुजली भी चलती है। अब हम बात करते हैं जो फंगल इन्फेक्शन हमारी जांघों के बीच में हो जाता है। यदि आदमी लोग तंग कपड़े पहनते हैं और उनको पसीना ज़्यादा आता है जांघों के बीच में, तो अक्सर उनको ये वाला फंगल इन्फेक्शन बारिश के दिनों में हो जाता है। इसमें सबसे परेशान करने वाली बात ये होती है कि इसमें बहुत ज़्यादा खुजली चलती है। अब हम बात करते हैं कि अपने शरीर में होने वाले और जांघों के बीच में होने वाले फंगल इन्फेक्शन का आप ट्रीटमेंट कैसे करेंगे। इसके लिए लगाने वाले क्रीम का ही इस्तेमाल किया जाता है, जैसे clotrimazole cream, miconazole cream, terbinafine cream. इस क्रीम को लगाने का तरीका ये होता है कि सुबह नहाने के बाद आप जहाँ जहाँ पे आपके दाद हैं उन पे क्रीम को अच्छी तरह से लगा लीजिए। उसके बाद रात को धोने की ज़रूरत नहीं है। जो दाद हैं उनके ऊपर फिर से एक और बार अच्छी तरह से क्रीम को लगा लीजिए। इन एंटी फंगल क्रीम का इस्तेमाल कम से कम दो हफ्ते तक ज़रूर करना चाहिए और ज़रूरत पड़े तो तीन से चार हफ्ते तक भी करिएगा। कई बार क्या होता है कि लोग तीन चार पाँच दिन में देखते हैं कि उनका दाद ठीक हो गया है तो वो इस क्रीम का इस्तेमाल करना बंद कर देते हैं और फिर जैसे ही वो दवाई का इस्तेमाल बंद करते हैं थोड़े दिनों के बाद आपका फंगल इन्फेक्शन फिर से आ जाता है। जो जांघों के बीच में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है उसमें खुजली बहुत ज़्यादा होती है, तो इसके लिए आप अपने एंटी फंगल क्रीम के साथ वन परसेंट थोड़ा सा हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम भी मिला के लगा सकते हैं, उससे खुजली कम हो जाती है। पर जैसे ही तीन चार दिन के बाद आपकी खुजली कम हो जाए तो आप हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम का इस्तेमाल बंद कर दें, क्योंकि ये एक स्टीरॉयड क्रीम है और स्टीरॉयड क्रीम का अपनी त्वचा पे कभी भी ज़्यादा दिन तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे त्वचा पतली हो जाती है और स्टीरॉयड आपके खून के अंदर जा सकते हैं।
अपना फंगल इन्फेक्शन पूरी तरह ठीक करने के लिए आप क्रीम लगाने के अलावा दो परसेंट कीटोकोनाजोल लोशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने का ये तरीका होता है कि पहले पूरे शरीर को अच्छी तरह से गीला करिए, उसके बाद दो परसेंट कीटोकोनाजोल लोशन को लेके पूरे शरीर में साबुन की तरह अच्छी तरह से मलिए। उसको पाँच मिनट छोड़ दीजिए और फिर गुनगुने पानी से अच्छी तरह धो डालिए। इससे फ़ायदा ये होता है कि कहीं पे भी शरीर में और जगह भी छोटे-मोटे फंगल का इन्फेक्शन हो जो आपने देखा नहीं है या आपकी नज़र में नहीं आया है, वो भी कवर हो जाता है और पूरे शरीर से फंगल इन्फेक्शन हटाने में ये मदद करता है। दो परसेंट कीटोकोनाजोल लोशन का इस्तेमाल आप रोज़ाना दो हफ्ते तक करें। उसके बाद हफ्ते में दो बार इससे आप नहाएं और फिर उसके बाद तीन महीने तक हफ्ते में एक बार ज़रूर आप दो परसेंट कीटोकोनाजोल लोशन से नहाएं तो आपका फंगल इन्फेक्शन दोबारा नहीं आएगा। इसके अलावा जिन लोगों को जांघों के बीच में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है या शरीर पे भी बार-बार फंगल इन्फेक्शन होता है तो उन्हें अच्छी तरह से नहाने के बाद अपने शरीर पे वन परसेंट क्लोट्राइमेजोल पाउडर का छिड़काव करना चाहिए। इससे फंगस बार-बार नहीं पनपने पाती। यदि ये सब करने के बाद भी आपको फंगल इन्फेक्शन हो रहा है तो आपको खाने के लिए फंगल एंटी फंगल मेडिसिन्स खानी पड़ेंगी। उसके लिए आप अपने डॉक्टर के पास जाइए, उनसे प्रिस्क्रिप्शन लिखवाइए और जितने दिनों तक वो बोलें वो आप खाइए। खाने की दवाइयों में ग्रिसियोफुल्विन, टर्बिनाफिन या फ्लूकोनाजोल टैबलेट्स दी जाती हैं। इनको कम से कम चार से छः हफ्ते तक ज़रूर खाना चाहिए। इसकी डोज़ और कितने दिन तक आपको लेना है ये आपके डॉक्टर आपको बता सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको बार-बार फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाते हैं तो आपको एक बार अस्पताल में जाके अपना पूरा चेकअप ज़रूर से कराना चाहिए। कई बीमारियां ऐसी होती हैं जिसमें हमारे शरीर की ताकत बीमारियों से लड़ने की बहुत कम हो जाती है, जैसे डायबिटीज़ और एड्स। इसके अलावा कई लोग जो बहुत दिनों तक एंटीबायोटिक खाते हैं उनके शरीर में भी बीमारियों से लड़ने की ताकत कम हो जाती है। इसी तरह से जिन लोगों का किडनी, लिवर, हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ होता है उन्हें इस तरह की दवाइयाँ दी जाती हैं जो कि उनकी बीमारियों से लड़ने की क्षमता को कम कर देती हैं। तो ऐसे लोगों में अक्सर फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन बार-बार हो जाते हैं। यदि आपको इस चीज़ की तकलीफ़ है तो एक बार अस्पताल जाके ज़रूर अपना मेडिकल चेकअप अच्छी तरह से कराइए।
आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है और इससे आपको कुछ सहायता मिली है। आप मेरा चैनल देखते रहिए। आपका कोई भी सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए। धन्यवाद।